Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को उनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील दबंग Nazia khan जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय Bharat.
India India के जो मतलब एनालिस्ट हैं वो ये बात करते नजर आ रहे हैं यूएस के हवाले से। एक साइड पे हम ये देखते हैं कि चाइना बकायदा प्रेज करता, तारीफ करता नजर आ रहा है इंडियन टेक्नोलॉजी की, अग्नि फाइव की खबरों के मुताबिक। क्या समझती हैं चाइना के साथ भी, मतलब चाइना भी किसी साजिश का हिस्सा बन गया है या चाइना भी India के हाथों बिक गया है? <laughs> क्या कहना चाहेगी इसके ऊपर? या चा, या चाइना की मीडिया या चाइना को भी मोदी ने, मोदी जी ने खरीद लिया है?
मुझे समझ नहीं आता है। वाकई में इतना आसान होता है सबके उसूलों को, सबके रूल रेगुलेशंस को, सबके दिमाग को, सबके जज्बात को खरीदना? सच में इतना आसान होता है? मुझे ऐसा लगता है कि मोर देन 1.9 बिलियन हिंदुओं के बीच में रह करके भी आज भी नाजिया इलाही खान मुसलमान है।
नहीं, हमारे इधर तो ये कंसेप्ट दिया जाता है ना।
तो मेरे जज्बात को, मेरे उसूलों को, मेरे इस्लाम को तो कोई नहीं खरीद सका। और लोग मुझे ऐसे ही एक्सेप्ट करते हैं और पसंद करते हैं। लोग मुझे इसी तरह से पसंद करते हैं। मेरा 4 दिन का दौरा था दिल्ली में और मैं रोजे में थी, लोगों ने मुझे ऐसे ही पसंद किया, इसी हालात में पसंद किया। देखिए, चाइना बर्बाद होने के कगार पर है, ये किसी से छुपा नहीं है। चाइना ने एक, एक रेजोल्यूशन निकाला कि 2029 तक वो इस, वो इस्लाम नाम का कीड़ा खत्म कर देगा चाइना से। मुसलमानों के अंदर जो एक इस मजहब का जो एक सेंटिमेंट है वो खत्म कर दिया जाएगा। और चाइना जीडीपी बोलिए, इकोनॉमिकल बोलिए, या चाइना के का, की चीजें जिस हिसाब से मेड इन चाइना की चीजों को जिस हिसाब से स्प्रेड कराया गया था, वो सारी चीजें अब धीरे-धीरे एक बॉक्स में बंद होती हुई नजर आ रही हैं। यही चाइना है। और मैं आपके साथ ही सेशन पे बैठी थी जिसने आंध्र प्रदेश को लेकर के टिप्पणियां की थी कि तुमने क्यों सुरंग बना दिया, अब तो तुम ये कर दोगे, अब तो तुम वो कर दोगे।
जी हाँ, ये हमारा एरिया है।
तो चाइना एक ऐसी चीज है, एक ऐसा देश है जो कब क्या बोलेगा ये उसको खुद भी पता नहीं है। उसको जहां फायदा दिखेगा वो Bharat की तारीफ करता है, और जैसे ही दो, दो घंटे के बाद उसको लगेगा कि नहीं अब हमको Bharat की बुराई करनी चाहिए तो वो Bharat की बुराई कर देता है। तो मैं एक्चुअली में चाइना को ना Bharat सीरियस ले रहा है और ना ही Bharat के जितने भी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है वो सीरियस ले रहा है। वो अपनी मनमर्जी से कभी तारीफ करता है और कभी कटाक्ष करता है, वो कर सकता है। पर बर्बादी चाइना की तय है, ये नजर आ रहा है।
ठीक है, और मैंने ये इस इस सेंस में बोला कि क्या चाइना को या चाइना की मीडिया को भी India ने खरीद लिया, क्योंकि pakistan में ये एक आम तासुर है, मतलब हर हर एक इंसान की जुबान पे, खासतौर पे जो मीडिया की फील्ड से हर एक की जुबान पे ये रहता है कि मोदी मीडिया, मतलब India में जितने भी मीडिया चैनल हैं, एक दो नहीं जितने भी मीडिया चैनल हैं, सभी को इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने खरीद लिया है। और इवन pakistan में भी अक्सर इल्जाम।
मैं शोएब आपको एक इंसिडेंट बता देना चाहती हूँ, एक इंसिडेंट मैं बता देना चाहती हूँ कि गोदी मीडिया और मोदी मीडिया मुसलमानों का एक नारा है, चाहे वो pakistan के मुसलमान हो चाहे वो Bharat के मुसलमान हो।
जी जी
मैं हर रोज नेशनल न्यूज चैनल पर बैठती हूँ और जब भी मैं अपनी बातों को रखती हूँ तो सामने वाला कोई वारिस पठान हो या सैयद जवाद हो या मौलाना साजिद रशीदी हो, मैं तो नाम लेकर के बात करती हूँ, मैं डरती नहीं। वो लोग कहते हैं, एंकर को कह देते हैं कि आप तो गोदी मीडिया है, ऐसे मुंह पर बेइज्जत करते हैं। अब मैं पूछना चाहती हूँ कि 1971 में जब बांग्लादेश और pakistan के बीच में वॉर चल रहा था और, और अफरा तफरी का माहौल था और जिसका, जिसका इफेक्ट Bharat पर भी था, क्योंकि यहां से ये दो जगहों से जो लोग जिंदगी बचाना चाहते थे वो घुसपैठिए हमारे Bharat में भी घुसने की कोशिश में लगे हुए थे। ऐसे नाजुक मौके पर मारुति प्रोजेक्ट को लेकर के संजय गांधी, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने जो नंगा नाच खेला था और अपने ही देश को लूटने के लिए अरबों खरबों रुपए का जो एक षड्यंत्र और साजिश बनाया था, उसको भी तो गोदी मीडिया ने गां-, गांधी परिवार के उस साजिश को भी तो छुपा लिया। 11 साल का राहुल गांधी और उससे कुछ बड़ी या छोटी, अ, प्रियंका वाड्रा, वो भी बोर्ड मेंबर थे, वो भी बोर्ड मेंबर थे। सोनिया गांधी, वो जिस समय में आईपीएस और आईएएस ऑफिसर्स जब 40 रुपए और 180 रुपए कमाया करते थे, उस बोर्ड, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होने पर सोनिया गांधी को 2500 रुपए मिला करते थे और साथ में नौकर सर्वेंट्स मिला करते थे, गाड़ियां मिला करती थी। और जब बाद में सर्वे किया गया उस मारुति गाड़ी का तो पता चला कि ये टीन का डब्बा है और लोगों को बेवकूफ बना करके उनसे पैसा टानने का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट गांधी परिवा-, परिवार ने निकाला है और देश को खोखला करने, करने की साजिश गांधी परिवार ने की है। कहाँ है ये न्यूज? दिखाया जाए मुझे, लेकिन मैं दिखा सकती हूँ कि कहाँ है ये न्यूज और कहाँ छुपाया गया है इस न्यूज को। गांधी परिवार के इतने बड़ी चोरी को कहाँ छुपाया गया है वो मेरे पास है। तो गोदी मीडिया तो गांधी परिवार रखा हमेशा, हम तो खुले आम रखे हैं।
ठीक है,
आप, आप मेरे को बिठाते हैं, आप जो पूछते हैं मैं तथ्य के साथ उसका जवाब देती हूँ। मैंने तो कभी नहीं आपको बोला कि शोएब आप ये मत पूछिए, कभी नहीं पूछा।
डेफिनेटली मैंने अक्सर ये भी बात की, मैंने तो ओपनली बोला कि जी आप क्यों इतनी तारीफ करती हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब की, आप क्यों इतनी तारीफ करती हैं, मतलब आपने उसका लॉजिकल जवाब दिया। लेट्स सवाल करना, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाते हैं सवाल आपसे हो सकता है, हाँ एथिकल क्वेश्चन होना चाहिए, लॉजिकल क्वेश्चन होना चाहिए, चाहे वो आपके हक में हो चाहे आपके अगेंस्ट हो।
लेकिन आप उसका अगर जवाब ना आए तो आप ये कह दो कि जी ये तो आपको फंडिंग है, आपको तो खरीदा गया है, तो ये समझ लें कि किसी के नॉलेज के कम होने की निशानी है या किसी के ज़र्फ के कम होने की निशानी है या इंसानियत कम होने की निशानी है। मतलब आपको मुझ में कोई चीज गलत नजर आती है, आप उसे डिबेट के थ्रू बात करें, इल्जाम ना लगाएं। आप में या किसी में भी कोई चीज आपको लगता है कि ये गलत कर रहे हैं तो आए, हिम्मत करें। मैं तो हमेशा खास तौर पे आपके प्रोग्राम के हवाले से कहता हूं कि भाई किसी को अगर इस इस इंसान से, इस व्यक्ति से, इस वुमेन से कोई कोई भी इशू है तो आए, बैठे, बात करें। मैं भी ये गलत हो, मैं मैं तो मैं खुद कहता हूँ मैं भी नाज़िया इलाही खान गलत बोल रही हूँ, तो आए आप बात करें।
हाँ, हाँ।
मेरा सवाल है, उन्होंने जवाब दिया, मेरा काम है सवाल करना, उन्होंने जवाब दिया। अब वो ठीक लगे किसी को, किसी को गलत लगे, तो जिसको गलत लगे वो आके विद लॉजिक गलत साबित कर दे। मैं खुद बोलूंगा, शायद नाज़िया इलाही खान भी बोले कि हाँ भाई मैं मैं गलत साबित हो गई हूँ, मैं भी ऐसा हो। तो खैर आगे बढ़ते हैं, ये तो एक टॉपिक से थोड़ा हट रहे थे। नाज़िया जी ये बताइएगा कि, और एक और चीज मैंने ए, ए, इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब के हवाले से ये भी सुना है कि ये वही यूएस था जिसने आठ नौ साल यूएस में, अमेरिका में ए, नरेंद्र मोदी साहब की एंट्री को बैन रखा है। मतलब ये खबर हम सुनते हैं और आज वही यूएस को ये चीजें सुननी पड़ रही हैं, यानी कर्मा भी इसमें जो एक कंसेप्ट दिया जाता है वो देखने को मिल रहा है।
मैंने कहा था ना कि सनातन धर्म में ना भगवान भगवान कहते हैं कि भगवान से ना डर, ईश्वर से ना डर, अपने कर्मा से डर। तो जो बोएगा वो तो पाएगा। तो जिन्होंने बैन किया था आज उनको मोदी जी शटअप कॉल दे रहे हैं।
हाँ,
तो कर्मा इज एक्चुअली बूमरैंग।
ठीक है। <laughs> नाज़िया जी, अब टॉपिक ये है कि इस्लामोफोबिया के हवाले से बिल फॉरवर्ड किया गया और पहले ये होता रहा है कि India हमेशा इस बिल को सपोर्ट करता है कि भाई हाँ ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए किसी मजहब के अगेंस्ट या किसी मजहब को लेके इस तरीके से कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन इस दफा उन्होंने ये बोला है कि अगर मजहब की बात करनी है, मजहब से डर की बात करनी है या मजहब के अगेंस्ट इस तरीके से जो चीजें फैलाई जा रही हैं उसकी बात करनी है, तो वो सिर्फ एक मजहब नहीं, वो हिंदुइज्म भी होगा, फिर वो वो सिखिज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म या जितने भी मजहब हैं उन सब के हवाले से होगा, रिलीजन के हवाले, रिलीजियस के हवाले से होगा, किसी एक के हवाले से नहीं। क्या कहना चाहेंगे इस चीज पे आप?
बहुत बहुत अच्छा टॉपिक है और इस पर हम दोनों बहुत अच्छे से एक्सप्लेन मतलब बातचीत कर सकते हैं, कन्फ्रंट कर सकते हैं। देखिए, आज Bharat अपने गोल्डन ईरा में चल रहा है। Bharat जो कभी एक खंडर हुआ कर हुआ करता था और आज Bharat वाकई में एक महल बन चुका है, एक खूबसूरत महल, जिसके सिविलाइजेशन को, जिसकी संस, जिसके संस्कार को, जिसकी सभ्यता को अरब जैसा देश भी फॉलो कर रहा है। और आप खुद अबू धाबी से होकर के आए हैं, आपने तहजीब और तमद्दन, संस्कार और संस्कृति को का मिलाप होते हुए अपनी आंखों से देखा है उस मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के वक्त में।
मुझे ऐसा लगता है शोएब के मजहब या धर्म सम्मान और इज्जत करने की चीज है, डरने की चीज नहीं है या डराने की चीज नहीं है। अगर कोई मजहब चिल्लाकर ये कहता है कि आप के धर्म को हम क्रिटिसाइज करेंगे पर आप मेरे मजहब को क्रिटिसाइज ना करें, तो ये नहीं चलेगा, ये बिल्कुल नहीं चलेगा। Bharat के मुसलमान, Bharat के मुसलमान अगर वाकई में नहीं चाहते हैं कि किसी भी तरीके की जिहादी या आतंकी या जंगजू एक्टिविटीज Bharat में हो और Bharat का नाम खराब हो, तो मैं पूछना चाहती हूं कि अड़तीस, अ, मुसलमान आतंकी को जब अहमदाबाद ब्लास्ट, अ, मैटर में अहमदाबाद कोर्ट ने फांसी की सजा सुनाई थी, तो Bharat के जमायतुल उलमाए हिंद ने अपनी तिजोरी और ताकत का पूरा का पूरा पोटला क्यों खोल दिया था उन आतंकियों को बचाने?
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा। और Sohaib Chaudhary ने जितने भी सवाल किए, Nazia khan जी ने उनका बुलंद आवाज और बेबाकी से जवाब दिया, जहां पे नाजिया जी ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि चर्चा की भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में और खासकर Bharat और चाइना के रिश्ते, जैसे कि हम देख रहे हैं चाइना जो इस्लाम के ऊपर पाबंदियां लगा रहा है उस पर भी बात की। और खासकर इस वीडियो में आपने देखा नाजिया जी ने जोर डाला गोदी मीडिया के टॉपिक पे। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.